चालना में हिंसा के बाद मराठा अरक्षण अंदुलन एक बार फिर से जिंदा हो गया है और उसका असर कल जहां राज में कई जिलों में वैपक्तर उपर देखा वहीं आज हम देख रहे हैं कि मुंबई दादर में मराठा अरक्षण अंदुलन के फिर से शुरुआत हुई है और यहां दाधर के पलाजा सिनिमा के पास बड़ी संख्या में यहां पर आंदूलन कारी उपसित में हैं आलांकि अभी जो आंधोलन चल रा है शांत्रिपुर्ण तरीक से चल रहा है लेकि जो इनकी मांग है उसके इसाब से इनका यही कहना है कि अगर जल्दी मांग मानी नहीं जाएगी तो आंधोलन या टे क्यों हो सकता है हमारे साथ है इस समय में बात करने के giam अंदोलन के समन्वाइब विरेंद पवार जी सरे बताइए कि आंदोलन की सुरुवात आप लोग ने फिर से की है मुंबई में क्या सुरूप होगा और कैसे आगे बढ़ेगी और कैसे आप लोग की मांग आप लोग मनवाएंगे क्योंकि सुप्रीम कोट ने तो साफ कर दिया कि हम मराधा समाज के साथ में तो सब साथ में मिलके यह बात कह दे कि हां मराधा समाज को ऊरक्षन देना चाहिए बात करें अगर आप जाते चीद हुआ है उसका आपको दूख है तो आप प्रतिगी अभी दीजिए आप मराड़ा समाज को 50 टके के अंदर अरेक्षण देना चाहिए ये बात कहिए कहनी चाहिए आपको मराड़ा समाज के साथ अगर आप तो आप की से अमरी उमीद है कि आप बताए वाट तो दी गई है उनका कहना है कि जो लाठी चार्ज हुआ वो चुकि आंदुलन कार्यों ने पत्थर चला है इसके लिए जवाब में लाठी चार्ज हुआ इस तरह कि आई है अलांकि मुखमेति ने जरूर कहा है कि उचसरी जानत की जाएगी आपने मराड़ा समझ के इतने समाज को बददाम करने की साजिश्थ के लिए तो आरेक्षन के लिए हम लोग लड़ रहे हैं लाटी चार्ज के लिए लाटी ने कैसे आगे बढ़ाएंगे आंदोलन की शुरुवात आज मुंबई में नहीं हुई है पूरे राष्टरबर में हो रही है सब जगह पे आंदोलन हो रहे आंदोलन से दिखाई देगा आगे क्या होगा तो हम देखें यह दादर का प्लाजा है जहां पर आंदोलन का रिया है और आंदोलन ने कोई अनुएन गटे कोई सड़क पर ने जाए रास्ता जाम नहों इसलिए बड़ी संक्या हम देखें किस तरह पुलिस की सुरक्षा भी लगाए गई है पुलिस बड़ी संक्या में यहां पर तैनात हैं और अलग-अलग मारठा कांती मुर्चा की अलग-अलग अलग-औअलग जम्हों की यह एक यहां पर लोग जमा हुए हैं बड़ी संक्या में और सभी इस तरह से बैनर और कोश्टर भी लोगों ने लिया है दूश्तिना बाजblowing की जा रही है नारा बाजर भी की जा रही है और अलग-अलग जो है कि यहां पर हैं हमारे साथ हैं प्रसांद सामांते भी एक मराणास समाज के समन में कहें सर क्या कहें कि आज के आंदोलन का क्या स्वरूप होगा और किस सरे से आप लोग अपनी मांग सरकार तक पहुचाएंगे सुप्रीम कोट ने मना ही कर दिया है तो सुप्रीम कोट ने मना ही तो सेंटर गोवर्मिंट को भी की दि लेकि जब उनके प्रॉबलम होते हैं तो उनकी जो प्रॉबलम से Munichs हैं उलोग सबास्वा में अपने वहुंत के जोर पर उनोग करा करे लाते हैं में अगर देना चाहते है to एक घंटे का काम है और ऐसे भी ने कि दो दफा महाराष्टा ने माराष्टा गवर्मेंट ने एक बार फड़ पड़नी सरकार के यूती सरकार ने हमको आरेश्टन दिया था और फिर यूँ निकाल के लिए और हमारे समाज को उसका लाब भी बिला लेकिन इनको जो उनकी राजनीती खेलनी है इनकी राजनीती खेलनी है यह प्लान किया हुआ कारिक्रम ही है आज जो अंदोलन करता करताओं पे जो लाटी चार्च किया है हमारे महिलाओं के सर फोड़े गए यह प्लान किया गया है प्लान कैसे कह सकते हैं उनको राजनीती वा बड़े बड़े बिल जो रा रहे है आज सरकार जो इस देश में उसको माइंड डाइवर्ट करने काम जो है एक नैरेटिव सेट करने काम जो है यह सरकार करती है यह हमारा आरोप है जो प्रॉब्लम जो है जो प्रॉब्लम जो है उसके पर ध्यान नहीं देती आज हमने इस मोर बात ही नहीं करती एक गलत हो रहा है हम काफी व्यती थे हैं हम धुकी है और जो जालना की घटना हुई उससे तो हम तो इतने नाराध है कि आने वाले कल में आज जो जो जिस तरीके से ये देवेंद्रा फड़नी भरताव कर रहा है वो सोचा हो गए जालना है वो तुसने सोच में शायद उनके पक्स के कोई गुंडे भी हो सकते हैं और भी लोग हैं यहां पर हमसे बात करने के लिए अलग अलग गुटों में फिलहाल जो है आंदोलनकारी बटे हुए हैं अलांकि अभी सड़के एक तरफ हैं लेकिन संख्या भी देखा जाए तो उस तरफ से उस लिह से चार्ज से कमस्कम आंदोलनकारियों को पीटा गया जख्मी किया गया एक और नेता है मरसा सुआस मराठे यहां पर हैं बताइए कि क्या आप लोग चाहते हैं अब सर मराठा समाज को ओबिसी के अंदर गत आरक्षण मिलना चाहिए इस आरक्षण के मांग के लिए जालना में एक चोटे से कजबे में कई दिनों से हमारे जरांगे पाठील जो थे यह आंदोलन कर रहे थे यह आंदोलन करने करते समय हमने यह देखा है कि आपके समाज माध् विद्यारती घायल हुए और ये जो लाठी चाज ता ये प्लांटेट था ये देवेंदर पनरवी साब ने और उनके उनके हाथ में जो गुरूव मंतरा लई है वो गुरूव मंतरा लईए कि ताकत इनों ने वाप्री है और उस ये आंदोलन जो शांतता पुर्णा आंदोलन हो रहा था उसको भैकाने का काम किया है और उसके बाद में जो घटना घटी है उसके बाद में जो घटना घटी है उसमें मराटा करांती मोर्चा के उस गाउ के कारे करता हूं का कोई भी लेना देना नहीं था इसलिए ये गटना का हम निशेत करते हैं और जब तलग फड़नवी साब अपनी नहीतिकता देखते हुए राजी नामा देते नहीं है तब तलग हम लोग यह आंदोलन ऐसा ही शुरू रखेंगे आज मराठा क्रांती मोर्चा, मराठा महा संग, मराठा सेवा संग, संबाजी ब्रिगेट, चावा संगटना, शुराज्य ब्रिगेट, सभी मराठा संगटना की और से मुंबाई में यह बहुत बड़ा आंदोलन किया जा रहा है और यह आंदोलन क्या भी व्याप्ति बढ़ने वाली है, यह आंदोलन इदर तलग रुखने वाला नहीं है, आज के बाद में हर जिले म हर तालुका में, हर गाउ-गाउ में यह आंदोलन होगा, और जब तलग देवेंद्र फड़नवीस साब इस घटना का अपने उपर जिम्मेदारी लेके राजी नमा नहीं देते, तब तलग यह आंदोलन चलेगा, हम राजी नमा लिए बिए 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 शांतों बैटने व आरक्षन नहीं मिलेगा, तब तके आंदोलन चलता रहा है, मुंबई से सुनिल सिंग अनिटी मीडिया की